युक्रेन युद्ध के बाद से ही रूस और उत्तर कोरिया की दोस्ती काफी मजबूत हुई है। युक्रेन से मदद मिलने की खबरे आ रही है। कि युक्रेन को F-16 फाइटर जेट दे कर अमेरिका युक्रेन युद्ध को वैश्विक परमानु आपदा की तरफ ले जा रहा है। नौर्थ कोरिया ने यहां तक कह दिया कि अमेरिका को कोई अधिकार नहीं है कि वो उत्तर कोरिया के रूस के साथ सेनने संबंधों की आलोचना करे। किम जॉंग उन ने ये तक कह दिया कि युक्रेन के राश्पती वोलदमेर जेलेंस की अमेरिका के हाथ की कट पुतली हैं। वो वाशिंग्टन के इशारों पर चल रहे हैं। लेकिन इस सब के बीज किम ने एक बड़ी बात कही है। वो ये कि हम एक बार फिर अपना पूरा समर्थन और एक जुटता रूसी लोगों की इस लड़ाई में दिखाना चाहते हैं। जो अपने संप्रभू अधिकारों और अंतर राश्चे नयाय के लिए लड़ रहे हैं। किम जोंग उनके इस बयान से साफ है कि वो युक्रेन युद्ध में पूरी तरह से रूस के साथ फ्रंट फुट पर खेलने के लिए तैयार है। और यही वज़े है कि वो रूस की तरफ से अमेरिका को परमानू हमले की धमकी तक दे गए। आपको बता दे कि ये पहली बार नहीं है जब उत्तर कोरिया ने युक्रेन को मिल रही पश्चिमी देशों की मदद की आलोचना की हो। इससे पहले भी जब अमेरिका ने युक्रेन को क्लस्टर बम देने की घोशना की थी तो उस वक्त भी किम जॉंग उन आग बबुला हुए थे। और ऐसी खबरे भी आई थी कि उत्तर कोरिया ने रूस को गोला बारूद, रॉकेट और मिसाइल्स सप्लाई की थी। हाला कि नौर्थ कोरिया ने इन आरोपो को खारिज कर दिया था। हाला कि नौर्थ को खारिज ओर झाल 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 प्लड़ को खारिज आरोपो को खारिज ठते हैं